तो बच्चो आज हम बात करने वाले हैं बहुत important topic की जो boards हो चाहे NTSC हो चाहे आपका कोई और private body olympiad हो या in fact आगे further senior classes में भी आपको ये chapter बहुत help करेगा क्योंकि ये बहुत conceptual chapter है ये कही ना कहीं किसी ना किसी exam में या किसी और तरीके से आपको टकराता रहेगा right तो ये जो chapter है as you can see it is metals and non-metals right तो बच्चो metal और non-metal की अगर बात करें और मैं आपसे पूछू के tell me one word one single word to describe metals non-metals or to define metals non-metals तो वो एक single word होगा they are types of what elements ठीक है तो जब भी हम elements की बात करते हैं elements में क्या आजाते हैं metals और non-metals और बहुत initial अगर बात करूं ancient time की बात करूं तो जैसे से हमने देखा elements थोड़े बहुत discover हुए थे फिर धीरे करके और discover होने लग गए और हमने फिर उनको classify करने की कोशिश करी तो सबसे पहला classification ही आप पढ़ते ना periodic table की आप बात करते हो तो सबसे पहला classification जो आया था elements का वो दिया था लेवोईशे ने और उन्होंने शिरुआत ही यहीं से करी थी उन्होंने बहुत simple तरीके से जो existing elements थे तब लगभग लगभग 30 31 elements नोन थे उस time पर तो उन्होंने उन elements की properties को study किया majorly physical properties को कि वो कैसे दिखाई देते हैं और उस basis पर उन्होंने दो categories बना दी elements की एक को बोला metal और दूसरे को बोला non metals तो उन्होंने क्यों observe किया उन्होंने देखा कि कुछ ऐसे elements थे जो shine करते थे जो एक ringing sound produce करते थे जो sheet में convert हो सकते थे जो wire में convert हो सकते थे जो solid state में exist करते थे जो good conductors थे heat और electricity के तो उन्होंने यह properties identify करना शुरू किया और उन्होंने देखा कुछ elements तो यह सारी properties चो करते थे कुछ elements यह properties चो नहीं करते थे तो दो opposite groups उन्होंने बनाना शुरू कर दिया नाम क्या रखा metals and non metals तो elements का जो classification है यह classification सबसे पहली बार किस ने दिया ले वाईशियर जो हमारे father of chemistry है right उन्होंने दिया और उन्होंने बहुत simply physical properties को पढ़ते हुए दो groups में elements को डिवाइड किया metals and non metals अगर हम terminology की बात करें और इसके literal meaning की बात करें तो यह जो term है metals this has been derived from a Greek word metal on यह जो metal word है यह metal on से derived है और metal on का मतलब होता है to mine out to mine out to mine out का मतलब mining करके आपको इन्हें निकालना पड़ेगा यानि यह कहां कर करते हैं यह earth crust में आकर करते हैं और earth crust में से हमको इनको निकालना पड़ता है वहां से इस metal on word से term क्या बना metal फिर हमने इनकी property study करना शुरू किया कि अच्छा यह ऐसे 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 और जो दूसरे type के दूसरे category के elements थे जो कहीं भी आपको मिल जाते थे atmosphere भी मिल जाते थे जरूरी नहीं था को माइन आउट करके निकालना और उनकी properties metals की क्या थी opposite यानि जो metal नहीं थे metal नहीं थे तो term रख दिया क्या non metal राइट तो बहुत सिंपल शिरुवात हुई इस चीज की कि लेवाइशे ने elements को classify किया properties के basis पर metal and non metal non metal simply जो metal नहीं है वो क्या बनता गया non metal में categorize होता गया और metal जो term है वो इस basis पर निकाला गया कि अगर आपको किसी भी metal की जरूरत है जिसे आपको aluminum के sheet बनानी है या आपको gold के ornaments बनाने है आपको silver के ornaments बनाने है तो आपको इन सारे elements क और तुमें से mine out करना पड़ता है तब आप इनको use कर पारते हो तो वो mining से ही term क्या निकला metal और फिर metal non metal दो categories बना शुरू हो गई आज की date में बात करें तो we have 118 elements discovered or synthesized whatever और यह जो elements है यह अब हम 3 categories में divide करते हैं metal और non metal तो है साथ में हम एक और category बताते हैं कौन सी शायद आ आपने सुना होगा तो अब हमारे पास जो elements है वो तीन categories में fall करते हैं metals है majorly जादा numbers जो है elements का वो metals है उनके opposite है non metals और एक तीसरी category element के आ जाते हैं कौन सी metalloid metalloid ऐसे elements हैं जिनकों पहले semi metals भी बोलते थे यह ऐसे elements हैं which show the properties of both metals and non metals चीक है यह metal और non metal दोनों की property शो करते हैं एक simple सा example अगर बोलें तो it can be silicon, it can be germanium यह कुछ metalloids के example है और यह metal और non metal की conditionally कभी metal की property शो कर देते हैं कभी non metal की so they have these intermediate properties of metals and non metals तो तीन categories में अब elements आ गए, metals, non metals and intermediate कौन आ गए, metalloids आ गए यहां से इस topic की क्या हुई शिरुवात हुई, अब अगर आगे अपन बात करें तो इनकी position क्योंकि मैंने कहा के elements हैं तो elements को, सारे elements को आपको पता होगा कि हमने कैसे arrange किया है, periodic table के form में arrange किया है, which is commonly or which is more correctly called the long form of periodic table, right? इसकी बात आगे अपन वीडियो में करेंगे क्योंकि यह भी बहुत, बहुत important topic है और बहुत basic topic है, 11th में भी आता है यह दुबारा से chapter number 3, अगर आप NCRT में देखो तो periodic table ही मिलेगा आपको, तो इसके बिना chemistry को समझना क्या है, impossible, मतलब आप सोची नहीं सकते chemistry को समझना बि है elements का, वो metals का है, non-metals कम है, over 90 elements out of 118 क्या है, metals है, तो metals occupy the left side and the center of the periodic table, metals जो है left से, आप periodic table को left to right read कर सकते हो, आप top to bottom भी रीड कर सकते हो, आप left to right भी रीड कर सकते हो, तो left में सारे metals है और center में भी सारे metals है, right की तरफ क्या आने लग जाते है, non-metals आने लग जाते हैं, तो left or center में क्या है, metals है, और अगर हम non-metals की बात करें, तो non-metals कहां आ जाएंगे, non-metals राइट में आ जाएंगे, ठीक है, इसका एक exception ध्यान में रखना, ये exception बहुत बार, बहुत जगे रिपीट होगा, exception आएगा अपका क्या, hydrogen, important mark करके लिख लेना बच्चो, exception इस चीज का, इस position का क्या जाएगा, hydrogen, hydrogen क्या है, it is the first element in the periodic table, क्योंकि इसका टामें नमबर 1 है, तो ये रखा कहां गया है, extreme left में रखा गया है, extreme left में कौन है, metals है, पर hydrogen क्या है, it is a non-metal, अगर हम इसकी properties देखे, तो ये क्या है, non-metal है, तो hydrogen, although non-metal है, पर ये रखा कहां गया है, left-hand side में रखा गया, so this becomes an exception to this positioning of elements in the periodic table, तो periodic table की अगर simple सी बात करें, तो left में और center में क्या आ जाते है, metals आते हैं, जैसे से आप right में जाते हो, क्या आने लग जाते है, non-metals आने लग जाते हैं, और अगर आपने कभी ध्यान से periodic table देखी हो, तो उसमें आपको एक zigzag line नजर आते हैं, इस तरीके से, यह तो हो गई left side, left hand center, यानि यहां तो क्या आ गए, metals आ गए, और इस zigzag line के इधर क्या आ गए, यानि right hand side में क्या आ गए, non-metals आ गए, इस zigzag line पर जो elements आते हैं, जैसे silicon आता है, germanium आता है, यह जो zigzag line है, यह क्या show करती है, यह show करती है, metalloids को, तो this zigzag line इस पर क्या placed है, इस पर metalloids placed है, तो आप metal से शुरुआत करोगे, left hand center में metals चलते रहेंगे, फिर metalloids आ जाएंगे, और उनके बाद कौन आएंगे, non-metals आएंगे, इस तरीके से यह सारे elements periodic table में placed है, exceptions, सिरफ एक ध्यान में रखना है, क्या hydrogen, right, आगे बात करते हैं, बच्चों, अगर electronic configuration की बात करें, तो देखो, electronic configuration, metals, non-metals का जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे जो आपन बात करेंगे, physical properties, और chemical properties की, तो वो सब configuration से ही हम समझेंग कैसा होता है, उनका nature कैसा है, और non-metals का configuration और nature कैसा है, तो अगर बात करें हम metals की सबसे पहले, तो metals में, बहुत importantly, mark कर लेना, metals की configuration के अगर बात करें, तो metals contain either 1 or 2 or 3 valence electrons, valence electrons का मतलब है, वो electrons जो outermost shell में present होते हैं, ठीक है, outermost shell को क्या बोला जाता है, valence shell बोला जाता है, तो metals ऐसे elements हैं, जिनके outermost shell में, सबसे बाहर वाले shell में, या तो एक electron होगा, या दो electron होंगे, या तीन electron होंगे, इसको अपने example से समझते हैं, for example, let's say, हमने लिया lithium, lithium, lithium का atomic number क्या है, 3, अब देखो, इस chapter के लिए, बार-बार मैं, अभी मैंने hydrogen की बात करी, अभी मैं lithium और आगे ही बात करूँगी, तो मैं बार-बार आपको atomic number, atomic number बोलूँगे, अगर आपको नहीं पता, तो मैं बता देती हूँ, कि atomic number is equal to the number of protons present in the nucleus of the atom, by default it is equal to the number of electrons present in the atom, atomic number, हर element का अपना unique atomic number होता है, no two elements can have the same atomic number, कोई भी दो elements का atomic number same नहीं हो सकता, तो अगर मैंने बोला, let's say atomic number 3, तो सब के द्माग में lithium ही answer आना चाहिए, अगर मैंने बोला, let's say atomic number 17, तो सब के दिमाग में क्लोरी नहीं आंसर आना चाहिए तो हर एलिमेंट का अपना यूनीक क्या है अटॉमिक नंबर उसी से ही हम उसका क्या लिखते हैं वक्षापन आटने लिखते हैं अपने अपने बोला मेंगनीशियम का अटॉमिक नंबर होता है वागर आप इसका गौन्फिक्रेशन लिखो तो आजाएगा 2, 8, 2 count करके देखो 12 हो गया है अब इसका valence shell कौन सा है? ये वाला K, L, M the third shell is the valence shell in magnesium और उसमें कितनी electrons आ रहे हैं? 2, क्योंकि valence electrons 2 हैं, ये भी किस category में चला गया? metals की category में चला गया चलो कोई और example लेते हैं for example इसी के पास में आता है aluminum, atomic number 13 ठीक है, इसका configuration लिखेंगे तो कितना आजाएगा? 2, 8, 3 अब इसके valence electron कितने हैं? 3 हैं तो अगर आपको identify करना है this is also a very common type of question कि बहुत सरे x, y, z, a, b, c करके ऐसे unknown elements देते हैं और उनका atomic number आपको बता देते हैं तो पुछते हैं, इसमें से metals कौन है? non-metals कौन है? तो बहुत easy आप सबका configuration लिखें जिसके भी outermost में 1, 2 या 3 electron आता है 1, 2 या 3 valence electron आते हैं वो किस category में आ जाएंगे? metals की category में आ जाएंगे very simple, ठीक है? अब अगर इनके nature की बात करें तो देखो एक छोटा से rule अपन पढ़ते हैं which is called the octate rule शायद आपने नाम सुना होगा octate rule octa referring to 8 octate, octa का मतलब होता है 8 तो ये rule क्या कहता है? ये rule basically stability का criteria है ये rule ये कहता है कि अगर किसी भी atom के outermost में 8 electrons है तो वो stable है और अगर नहीं है तो वो stable नहीं है बहुत simple सा rule है क्या कहता है octate rule octate rule है कहता है कि any species और any atom which has any atom which has 8 valence electrons बाहर वाले ही देखने हैं और कुछ नहीं देखना अगर किसी भी atom में 8 valence electrons होते हैं तो वो कैसा होता है? stable होता है otherwise वो stable नहीं होता है ये noble gases को study करके हमने rule निकाला अब हर element हर atom क्या कोशिश करेगा? अगर वो stable नहीं है तो वो stable होने की कोशिश करेगा ये तो basic thumb rule है अमारे पूरी universe का ही ये thumb rule है कि हर चीज stability की तरफ बढ़ रही है तो अगर कोई atom stable नहीं है तो वो क्या कोशिश करेगा? कि वो anyhow stable हो जाए अब metals पर ये चीज़ अपलाई करते है ठीक है? क्या करना है इनको? octet rule follow करना है octet में ही एक और इसका modification आया वो भी आप ध्यान में रखना which is called the duplet rule ठीक है? major तो octet rule है इसी का एक subset क्या आगया? duplet rule duplet referring to double means two तो जैसे यहाँ पर eight valence electron की बात की गई है यहाँ पर बात की गई है two valence electron की ठीक है? helium को study किया helium is again inert gas है बहुत stable है कोई body ने बनाती कोई reaction ने करती जब उसकी configuration को पढ़ा तो समझ में आच्छा ऐसे भी stable हो सकता है कि उसकी दो valence electron हो जाए पर यह वाला जो duplet rule है यह किसके लिए follow होता है this is followed for small atoms जैसे hydrogen atom हो गया lithium हो गया ऐसे atoms जो बहुत छोटे हैं इतने छोटे कि उनमें capacity नहीं है eight electrons को acquire करने की तो वो octet तो कभी भी complete नहीं कर पाएंगे तो उन चोटे-चोटे atoms के लिए क्या follow होता है duplet rule follow होता है तो majorly maximum elements octet rule follow करते है but small atoms like hydrogen है lithium है they all follow what duplet rule ठीक है अब यह पूरा concept अपन metals के configuration में लगा कर देखते हैं कि इनके साथ क्या हो रहा है तो metals में as I said they will have either one, two or three electrons अब अगर इनकी बात करें for example let's say magnesium की बात करें तो outermost में कितने है two valence electron है न two valence है तो यह stable नहीं है क्योंकि stability का criteria क्या है octet यह क्योंकि बड़ा atom है आप इस पर duplet नहीं लगा सकते ऐसे मत सोचना कि माम इसके outermost में two आगा यह duplet rule follow करके stable हो जाएगा no, it is a bigger atom it has a capacity of eight electrons तो इसके लिए क्या follow करना पड़ेगा आपको octet rule follow करना पड़ेगा confuse बिल्कुल भी मत होना तो यह क्या stable माना जाएगा जब इसके eight valence electrons होंगे अब eight कैसे होंगे देखो इसके पास दो option है या तो इसके पास two electrons है यह कहीं से six electrons और gain कर ले two और six मिलकर क्या हो जाएगे eight electrons यह पहला option है दूसरा option क्या है कि यह अपने इन दो electrons को lose कर दे किसी और को दे दे donate कर दे अगर यह दो electrons lose हो जाते हैं तो outermost में देखो क्या आजाएगा eight electrons आजाएगे खुद सोचके बताओ क्या जाधा easy है six electrons gain करना six electrons gain करना या दो electron lose कर देना of course दो electron lose करना क्या है जाधा easy है for magnesium atom तो यह क्या करता है दो electron lose करता है और इस तरीके से अपना क्या कर लेता है octet complete कर लेता है but कभी भी कोई भी atom जब electron lose करता है, because electron is a negatively charged particle, तो उसमें से negative निकल कर जा रहा है, वो क्या करेगा? Positive charge acquire कर लेगा, कितना acquire करेगा? जितनी electrons उसने lose करे हैं, तो ये क्या करेगा? जब ये दो electron lose करेगा, तो it will convert into mg2+, atom तो नहीं रहेगा, atom में तो electron proton क्या होते हैं? बरावर होते हैं, वो neutral होता है, जब इसने electron lose कर दिये, तो इस पर क्या आजाएगा? Positive charge and it will become mg2+. ऐसी aluminum के case में क्या होगा? It will lose 3 electrons to become stable, octate अपना complete कर लेगा, 3 electrons lose करेगा, तो इस पर charge कितना आजाएगा? Al 3+, का, lithium के अगर बात करें, ये छोटा atom है, तो ये क्या follow करेगा? Duplet rule follow करेगा, और अपना ये एक electron क्या करेगा? किसी को दे देगा, इसका duplet complete हो जाएगा, और क्योंकि इसने एक electron दिया होगा, इस पर charge कितना आजाएगा? Plus 1 का charge आजाएगा. ठीक है, आप कोई भी randomly example उठा कर देख सकते हैं, मेटल का, वो हमेशा क्या कर रहा होगा? Electron lose. कौन से electron जो उसके valence shell में present है? मतलब या तो 1 electron lose कर रहा होगा, या 2 कर रहा होगा, या 3 कर रहा होगा to become stable. चाहे वो duplet follow करे, चाहे वो octet follow करे. और जब वो electron lose करेगा, तो definitely वो कौन से iron में convert होगा? positively charged iron यानी ketion में convert होगा. तो यहां से हम बहुत important एक conclusion निकाल सकते हैं. बच्चों, important mark करके अपने notes में लिख लेना, कि क्या conclusion निकलेगा? कि metals में क्या है? 1, 2 या 3 valence electron है. And to become stable, to become stable, metals lose electrons. To become stable, metals have a tendency to lose electrons and acquire what? Positive charge. Obviously, जब electron lose करेंगे, तो कौन सा charge acquire करेंगे? Positive charge. Because they are acquiring, they have this tendency to acquire positive charge, they are called, very, very, very important, they are called electropositive elements. क्यों? क्योंकि वो, उनकी tendency क्या है? Electron lose करने के और electron lose करके वो क्या बनाते हैं? Positive charge species बनाते हैं. तो हम कहते हैं, metals are what? Electropositive. ये term आपको आज के बाद हमेशा, हमेशा, हमेशा ध्यान में रखनी है. इसको बिलकुल गाट बांद लीजे, के metals क्या होते हैं? They are electropositive in nature. और उनको एक ही काम आता है, और कुछ नहीं आता. क्या? Electron lose करने का. तो चाहे physical property हो, चाहे chemical property हो, इसी point से govern होगी के metals lose करते electrons, and they are electropositive in nature. I hope ये बात समझ में आ गई होगी. चलो, आगे बात करते हैं, अगर इसी तरीके से non-metals की बात करते हैं, तो non-metals का अगर configuration हम देखें, तो non-metals में क्या है? जैसे हमने metals में बात करी, अगर non-metals में valence electrons की बात करते हैं, तो non-metals contain either 4 or 5, 4 or 5 or 6 or 7 or 8 valence electrons. यानि 4 से कहां तक चल सकता है? 8 से चल सकता है. और आपको ये भी पता होगा, कि किसी भी आटम में valence electrons 8 से जाधा नहीं हो सकते. तो 1, 2, 3 तो किस में आ गए? Metals में आ गए. और 4 to 8 किस में आ गए? Non-metals में आ गए. तो अगर आपको identify करना है कि कोई भी element non-metals है या नहीं, तो उसको configuration लिखना, outermost electron को देखना, 4, 5, 6, 7 या 8 में से कुछ होगा, तो वो किस category में आ जाएगा? Non-metal की category में आ जाएगा. ठीक है? कुछ example ले ले लेते हैं. For example, let's say carbon. Carbon का atomic number होता है 6. इसका configuration है 2, 4. ठीक है? Outermost में क्या आ रहे हैं? 4 electrons आ रहे हैं. इसका मतलब क्या हो गया? यह non-metal हो गया. चलो, आगे चलते हैं. Nitrogen की बात करते हैं. Atomic number 7. Configuration क्या आ जाएगा? 2, 5. कुछ तो गड़बड चल रही है हमारी class में. पर कोई बात नहीं. यह हो गया 2, 4. और यह हो गया 2, 5. Outermost में कितने आ रहे हैं? 5 electrons. यह भी क्या हो जाएगा? Non-metal हो जाएगा. ठीक है भई? Oxygen की बात करते हैं. 8, क्या configuration चल रहा है? 2, 6. Non-metal हो गया. Fluorine की बात करते हैं. 9, क्या चल रहा है? 2, 7. Non-metal. Neon की बात करते हैं. Atomic number 10. क्या चल रहा है? 2, 8. यह भी क्या हो गया? फिर से वही stable नहीं है. स्टेबल होने की कोशिश करेंगे. Octatrol या duplet rule को follow करेंगे. तो यहाँ पर देखो, अगर हम octatrol apply करें, तो किस तरीके से आ जाएगा? इसके पास 4 electron है. है ना? कार्बन के पास 4 electron है. यह 4 electron और acquire करने की कोशिश करेंगा. हाला कि कार्बन में क्या होता है? sharing of electron होती है. ना वो lose कर पाता है, ना वो gain कर पाता है. क्योंकि lose या gain करना 4 electron को भी बहुत बड़ी बात है. energy के point of view से. तो यह majorly क्या करता है? sharing of electron करता है. पर अगर बाकी सारे cases में अपन देखें. तो इसमें 5 electrons already है. करने कितने है? 8. very simple. अगर इसके पास 2 options के 5 lose कर दे या 3 gain कर ले. पर 3 gain करना easy है. तो यह क्या करेगा? 3 electron gain करेगा. 5 plus 3 कितना हो जाएगा? 8. इसके पास 6 already है. 8 करने के लिए 2 electron कहीं से क्या करेगा? gain करेगा. इसके पास 7 already है. यह अपने आपका octet complete करने क्लिए क्या करेगा? कहीं से 1 electron gain करनी कुशिश करेगा. और यह तो भई reactivity नहीं करेगा. यह noble gas ही तो already stable है. अब जब electron कोई atom gain करता है, तो उस पर क्या जाता है? negative charge से lose किया, तो positive charge आए. क्योंकि electron negative है, क्योंकि atom electron gain करेगा, तो वो क्या बन जाएगा? negative. जितने gain किये हैं, उतना negative charge आएगा. तो nitrogen क्या बना? 3 minus. है ना? oxygen क्या बना? 2 minus. fluorine क्या बना? minus. और अगर किसी rare condition में carbon 4 electron gain कर लेगा, तो क्या बन जाएगा? 4 minus. आप देखो, clear cut differentiation है. properties लगबग, लगबग क्या आती हैं? opposite to each other. कि एक की learn कर लेगा, तो दूसरी की opposite हो जाएगे, अपने आप learn हो जाएगे. तो इसमें जैसे हमने metal में important point लिखा था. यहां पर important point क्या आ जाएगा? non-metals have a tendency to gain electrons. ठीक है? as per their requirement. जब वो electron gain करते हैं, तो वो क्या बन जाते हैं? negatively charged iron बन जाते हैं. they acquire negative charge. and because they acquire negative charge, they are called electro negative. आज के बाद, यह बात कभी भी नहीं भूलनी है. के non-metals कैसे हैं? electro negative. उनको एक ही काम आता है. क्या? electron gain करने का. तो metals हो गए, electro positive. they have a tendency to lose electrons. they are electro positive. और non-metals क्या हो गए? they have a tendency to gain electron. they are electro negative. clear cut difference. यह बिलकुल गाट बाद लेनी हैं बात. ठीक है? अब इस चीज़ के दो ही exception हैं. वो exception भी आपको याद रखने हैं. उन पर भी question आ जाता है. क्या के exception है? hydrogen and helium. इस पूरे configuration के concept के यह दो exception है. hydrogen का atomic number है 1, configuration है 1. helium का atomic number है 2, configuration है 2. अब अगर configuration wise देखें, तो यह तो metal की category को belong कर रहे हैं. 1, 2 या 3 valence electron. तो configuration wise देखें, तो यह metals होने चाहिए. but both of them are non-metals, property wise. तो यह आप exception ध्यान में रखना. कि यह जो configuration वाली चीज है, इसका exception है hydrogen और helium. दोनों का configuration metal जैसा है, but वो है actually क्या non-metals. ठीक है? तो I hope आज का lecture आपको समझ में आयोगा. इसके आगी की बाद हम next video में करेंगे. इसको revise करके next video को देखना. यह chapter बहुत important है, बच्चो. कही ना कही, as I said, video के starting में मैं आपको बोला, कही ना कही, किसी ने किसी exam में टकराएगा, ही टकराएगा. Right, comment section में जरूर जरूर बताएए कि आप कौन सा topic पढ़ना चाहते है chemistry में, ताकि इसके बाद मैं फटा-फट से वो topic लेकर आप सबके जो problem हैं, उनका solution दे पाऊँ. और भी यह बताएगा कि क्योंकि board की date आ चुकी है, 15th of February, confirm हो चुका है, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, तो आप जब तयारी कर रहे हैं, तो strategy-wise आपको कहाँ दिक्कत आ रही है, क्या time management में दिक्कत आ रही है, या चीजे बड़ी confused लग रही है, किस तरीकी की problem, chemistry में भी आ रही है, आपको वो भी बताएगा, और strategically के लिए भी बताएगा, ताकि हम उस solution की video आपके पास ला सके, तिल देन, good luck, thank you.